हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे आनंद कारज विवाह अधिनियम या एक्ट के बारे में। इस बारे में हम पूरे डिटेल में इस वीडियो में जानेंगे, तो हमारे साथ बने रहिएगा लास्ट तक। तो चलिए बिना देरी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। 7 जून 2012 को केंद्र सरकार ने Anand Marriage Act बनाया और आनंद मैरिज अमेंडमेंट बिल को तब की राष्ट्रपति रही प्रतिभा देवी सिंह पाटिल ने पास भी कर दिया। इस बिल के पास होने के बाद जो कानून बना उसके मुताबिक इसमें सिखों के आनंद कारज शादी का पंजीकरण किया जाता है। आनंद विवाह कानून को साल 1909 में अधिनियमित किया गया था, पर फिर भी इसमें विवाह के पंजीकरण या फिर रजिस्ट्रेशन जैसा कोई प्रावधान नहीं किया गया था। देश की आज़ादी से पहले guru granth sahib जी की मौजूदगी में सिखों में शादियां आनंद विवाह अधिनियम के तहत ही होती थी और 1955 तक इसी तरह से शादियां होती रही थी। पर फिर साल 1955 में इसे निरस्त करके चार समुदायों हिंदू, sikh, बौद्ध तथा जैन धर्म को साथ जोड़कर सिखों को भी हिंदू विवाह अधिनियम में भी रख दिया गया। हालांकि 2012 में जब ये आनंद कारज विवाह कानून बना तो सभी राज्यों को इसे कानून, इस कानून को लागू करने के लिए बोला गया। कानून बनने के बाद ही सिखों की शादी का पंजीकरण आनंद कारज विवाह अधिनियम 2012 के तहत होने लगा था। इससे पहले होता ये था कि हिंदू विवाह अधिनियम के तहत इनकी रजिस्ट्री होती थी जब तक 2012 के पहले। Anand Karaj मैरिज एक्ट के क्या फायदे हैं, जरा उन पर गौर कर लेते हैं। इससे पहले sikh जोड़े आनंद कारज के सर्टिफिकेट के तौर पर हिंदू होने का सर्टिफिकेट मिलता था, पर एक्ट के लागू होने पर सर्टिफिकेट sikh मैरिज एक्ट का मिलता है, जिससे सिखों की पहचान हो पाती है। कानून के आने से पहले पंजीकरण फॉर्म में धर्म sikh और मैरिज सर्टिफिकेट पर धर्म हिंदू लिखने से सिखों को कई सुविधाएं मिलती ही नहीं थी। विदेशों में रहने वाले sikh परिवारों को हिंदू लिखे होने के कारण कई तरह की सुविधाओं से उनको, अ, वंचित रहना पड़ जाता था, पर अब ऐसा नहीं है। 2012 के बाद हरियाणा और पंजाब में इस एक्ट को लागू किया जा चुका है। हरियाणा में सबसे पहले Anand Marriage Act 2012 को पास किया गया। दिल्ली में इस एक्ट को लागू किया गया है। साल 2011 की जनगणना के मुताबिक दिल्ली की 3.4% यानी 6 लाख जनसंख्या sikh धर्म को मानती है। sikh धर्म में शादी के समारोह को आनंद कारज कहा जाता है और इसके लिए लग्न मुहूर्त, शगुन, अपशगुन, नक्षत्रों की गणना या फिर जन्म पत्री बनाने जैसे किसी भी प्रोसेस को फॉलो नहीं किया जाता है, क्योंकि माना जाता है कि भगवान पर विश्वास रखने वालों के लिए हर एक दिन जो होता है वो शुभ है, अच्छा है आनंद कारज के लिए। आनंद कारज में होता ये है कि sikh जोड़ा guru granth sahib जी के सामने चार फेरे लेता है या लावा लेकर ही दोनों की शादी हो जाती है।
तो ये sikh कारज से जुड़े कानून की हमने इस वीडियो में बात की। आपको ये सेगमेंट कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। क्या आप पहले से जानते थे कि जो sikh जोड़ा शादी करता है उसका रजिस्ट्रेशन 2012 से पहले हिंदू मैरिज एक्ट के तहत होता था? आप इस इंफॉर्मेशन के बारे में क्या कहेंगे हमें कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं, हमें अच्छा लगेगा, हम और बेहतर करने की कोशिश करेंगे। हमारा वीडियो ये लाइक करिए, शेयर करिए अगर आपको अच्छा लगा हो तो, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि सबसे पहला नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। अभी के लिए यहीं तक।
आप देख रहे हैं NEDRICK न्यूज, साहस सच कहने का।